हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका देश दुनिया की सबसे बड़ी खबरों में। जी हाँ दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे देश दुनिया की तमाम ऐसी खबरें जिसे जानना आपके लिए बेहद जरूरी है। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कुछ हाईलाइट्स। जी हाँ दोस्तों, सबसे बड़ी अपडेट आ रही, चीन ने हटाए सैनिक तो गलवान में हुई झड़प की जगह से भारतीय सेना भी हटी डेढ़ किलोमीटर पीछे। जी हाँ दोस्तों, जानेंगे तमाम चीजों को विस्तार से इसके बारे में इस वीडियो के अंदर, तो आप इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। साथ ही दोस्तों हम बात करेंगे चीनी बीमारी को लेकर भारत में इस समय क्या स्थिति है। जी हाँ दोस्तों, देश में किन किन हिस्सों में सबसे ज्यादा कंटेनमेंट जोन है और साथ ही अनलॉक 2.0 में कौन कौन सी चीजें खुलेंगी और कौन कौन सी चीजें जो है बंद रहेंगी 8 जुलाई से। जी हाँ दोस्तों, जानेंगे तमाम चीजों को विस्तार से इस वीडियो के साथ आप अंत तक बने रहिएगा। अगली खबर में देख ट्रेनों की संख्या बढ़ा के जी हाँ दोस्तों सौ ट्रेनें और ला दी गई हैं। कैसे करना होगा आपको इसका रजिस्ट्रेशन, क्या प्रोसेस रहेगा, जानेंगे तमाम चीजों को विस्तार से, तो आप इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। साथ ही दोस्तों आपको एक खबर बताने वाले, बहुत ही शर्मनाक, एम्बुलेंस ड्राइवर ने कोरोना मरीज को पार्किंग में छोड़ा और कोरोना वायरस के जो मरीज थे उसने अपना दम तोड़ दिया। इस खबर को भी विस्तार से इस वीडियो के साथ आप बने रहिएगा। साथ ही आपको बताएँगे गुजरात में बाढ़ का रौद्र रूप, पानी में बह गए सभी मवेशी। जी हां दोस्तों, जानेंगे तमाम चीजों को विस्तार से एक एक करके। साथ ही दोस्तों आपको बताएँगे मोदी सरकार ने मास्क और सैनिटाइजर को आवश्यक वस्तु अधिनियम से बाहर किया, फिर से बढ़ेंगी कीमतें, जानेंगे इन सब सभी चीजों को विस्तार। तो सबसे पहले हम बात करेंगे चीनी बीमारी को लेकर। जी हां दोस्तों, चीनी बीमारी यानी कोरोना वायरस पूरी दुनिया में जो है एक तबाही मचा चुका है और अभी तक इसका कहर रुकने का नाम नहीं ले रहा है। बात करें पूरी दुनिया में तो एक करोड़ दस लाख लोग इस भयंकर बीमारी से संक्रमित हो चुके हैं और इससे मरने वालों की संख्या है पांच लाख सैंतीस हजार लोग। जी हां दोस्तों, अब बात करें भारत में तो सात लाख बीस हजार मामले अभी तक रजिस्टर्ड हो चुके हैं। हो सकता है जब तक आप ये वीडियो देख रहे हैं ये मामले और बढ़ चुके हों, लेकिन जी हां दोस्तों, भारत में ठीक होने वाले का यानी रिकवरी रेट चार लाख चालीस हजार लोग अभी तक घर लौट चुके हैं इस भयंकर बीमारी से ठीक होके। बात करें मरने वालों की संख्या में तो बीस हजार एक सौ साठ लोगों ने अपनी जान गंवा दी है। भारत में अगर बात करें सबसे ज्यादा कोरोना वायरस फैलने की जो जगह है वो है महाराष्ट्र, जहां पे अकेले दो लाख सात हजार केस जो है रजिस्टर्ड हैं। और बात करें मरने वालों की संख्या तो यहाँ पे 8,822 लोग इस भयंकर बीमारी से अपनी जान गंवा चुके हैं। जी हाँ दोस्तों, अगली खबर में चलते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा घोषणा तीन योजनाओं। जी हाँ दोस्तों, इसके अंतर्गत आप सभी को मिलेगा 200 यूनिट बिजली फ्री। जी हाँ दोस्तों, तमाम लोगों की शिकायत आने के बाद सरकार इसके ऊपर जो है उठ चुकी है। जी हाँ दोस्तों, और उन्होंने जो है फैसला लेते हुए कहा है कि तमाम गरीब तबके के लोगों को, साथ ही जो मध्यम वर्ग के लोग हैं उनके लिए 200 यूनिट बिजली को जो है मुफ्त कराने की जो है योजना पारित होने वाली है। जी हाँ दोस्तों, यानी आपको जल्द ही ये खबर मिलने वाली है कि आपको 200 यूनिट तक जो है बिजली फ्री दिया जाएगा। ये ज्यादा देर के लिए नहीं, सिर्फ और सिर्फ लॉकडाउन के अंतर्गत ही दिया जाएगा। तो ये फिर भी बहुत बड़ी राहत होगी क्योंकि लॉकडाउन की वजह से सभी लोगों के पास पैसे नहीं है, काफी लोगों के रोजगार चले गए हैं। इन तमाम चीजों से जो है बात करें अपनी अगली सबसे बड़ी खबरों में तो जी हाँ दोस्तों, गुजरात के राजकोट में बाढ़ का रौद्र रूप देखने को मिला। गुजरात के राजकोट में बाढ़ का दिल दहला देने वाला वीडियो सामने आया, जिसमें एक खिजकड़िया गांव में बाढ़ के पानी में ऐसा रौद्र रूप दिखा कि सभी मवेशी उसमें बह गए। वीडियो में जी हाँ दोस्तों, मवेशी पानी की तेज धार में बहते हुए नजर आ रहे हैं। तो दोस्तों बहुत ही बड़ा जो है आपदा आ रही है सरकार के ऊपर, क्योंकि जहां कोरोना वायरस ने वैसे ही देश की कमर तोड़ रखी है, अर्थव्यवस्था को बिगाड़ के, उसी बीच जो है प्राकृतिक आपदा यानी बाढ़। जी हाँ दोस्तों, अभी आसाम में बाढ़ देखने को मिली, अब जो है गुजरात में बाढ़ आने वाली है और बिहार में भी आने के संकेत नजर आ रहे हैं, क्योंकि बारिश है रुकने का नाम नहीं ले रही। बात करें मुंबई शहर में भी, जी हाँ दोस्तों, जहां पे कोरोना का विस्फोट है वहां पर भी सबसे ज्यादा इस समय बारिश हो रही है रुक रुक कर। जी हाँ दोस्तों, काफी जगहों पे जो है मुंबई की शहर में नालों और गलियों में पानी भरा हुआ दिखाई दे रहा है। तो चलते हैं अपनी अगली खबर की तरफ। अगली सबसे बड़ी खबर आ रही गृह मंत्रालय के द्वारा भेजी गई नोटिस को लेकर। जी हाँ दोस्तों, कल ही से जो एक नोटिस पास हुई जिसमें कहा गया है यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन यानी यूजीसी को कि तमाम जो विद्यार्थी है जो अंतिम वर्ष में उनका परीक्षा लेना अनिवार्य है। उसके बाद से सोशल मीडिया पे काफी मैसेज वायरल होने लगे। सभी बच्चों का जो है एक ही प्रश्न है कि सरकार क्या कर रही है, यानी कि पहले सरकार कहती है कि पेपर नहीं लिए जाएंगे क्योंकि कोरोना वायरस नहीं रुक पा रहा है, और बात करें आंकड़ों को देख के तो ये तो और भी ज्यादा बढ़ गए हैं। जी हाँ दोस्तों, जहां पहले भारत में आंकड़े दो लाख चार लाख तक थे, तभी भी जो है लोगों ने कहा कि एग्जाम्स नहीं होगा, यानी सरकार के द्वारा जो है पारित किया गया बिल कि सरकार जो है एग्जाम नहीं लेगी, बच्चों के भविष्य के साथ खिलवाड़ नहीं होगा क्योंकि कोरोना वायरस बहुत तेजी से फैल रहा है। लेकिन अब आंकड़े सात लाख बीस हजार के पार हो चुके हैं। तो इस बीच गृह मंत्रालय ने एक नोटिस जारी करते हुए कहा कि यूजीसी एग्जाम्स ले। तो ये बहुत ही बड़ी समस्या है स्कूल कॉलेजेस के लिए और साथ ही उन पेरेंट्स के लिए भी जिनको ये लगता है कि एग्जाम्स के लिए अगर अपने बच्चों को भेजते हैं तो उनमें जो है कोरोना संक्रमण के जो है खतरे सबसे ज्यादा रहेंगे। इन तमाम चीजों पे जो है पेरेंट्स हो चाहे स्टूडेंट्स हो, सभी की नाराजगी दिखी। सोशल मीडिया पे काफी मैसेज भी वायरल हो रहे हैं सरकार के खिलाफ कि सरकार इस तरह का नाटक क्यों कर रही है, बच्चों को पास कर देना चाहिए। जबकि विदेशों में भी इस तरह के रूल्स लागू किए गए कि जो बाकी के एग्जाम्स लिए गए थे सेमेस्टर वाइज, यानी कि semester one two three four five, सिर्फ आखिरी सेमेस्टर का एग्जाम का जो है आपको एवरेज देना है ताकि बच्चे को जो है इस भयंकर बीमारी से बचाया जा सके। तो फिलहाल जो है सरकार ने इसके ऊपर नोटिस जारी कर दिया, लेकिन यूजीसी ने अपना बयान अभी तक जारी नहीं किया है। तो जल्द ही यूजीसी का कोई नोटिस आएगा, उसके बाद हम अपने वीडियो में बात को बताएंगे कि फाइनली एग्जाम्स आपका होगा या नहीं होगा। बात करें अपनी अगली सबसे बड़ी खबर में तो चीन ने हटाए सैनिक, तो गलवान में झड़प की जगह से भारतीय सेना भी हटी डेढ़ किलोमीटर पीछे। जी हां दोस्तों, ये अधिकारियों का बयान है। भारत और चीन के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकारों के बीच बातचीत के बाद गलवान घाटी में संघर्ष वाली जगह से भारतीय सैनिक भी डेढ़ किलोमीटर पीछे हट गए। अंग्रेजी अखबार द हिंदू ने भारत के एक वरिष्ठ अधिकारी के हवाले से यह रिपोर्ट दी है। उधर सैन्य सूत्रों ने भी कहा है कि समझौते के तहत दोनों पक्ष विवादित इलाके से डेढ़ किलोमीटर पीछे हटेंगे और जब यह प्रक्रिया पूरी हो जाएगी तो दोनों देशों की सेना आगे की दिशा तय करने के लिए दोबारा बातचीत करेगी। अजीत डोभाल की और वांग यी की वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से हुई बातचीत के बाद चीन ने अपने सैनिक डेढ़ किलोमीटर पीछे हटाना शुरू कर दिए। यानी दोस्तों, अब भारत के सैनिक भी जो है उस विवादित जगह से डेढ़ किलोमीटर पीछे हट चुके हैं। और साथ ही दोस्तों, आपको जानकारी के लिए बता दूँ कि राहुल गांधी ने ट्वीट करते हुए कहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने भाषण में कहा था कि भारत का एक इंच भी जमीन किसी के कब्जे में नहीं है, जबकि इन रिपोर्टों के अनुसार यह साबित हो चुका है कि चीन के कब्जे में भारत की तीन से नहीं अट्ठारह किलोमीटर जमीन जो है सैटेलाइट के फोटो के माध्यम से दिखाई गई और जो बात सच है उसी की वजह से राहुल गांधी ने कहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को देश से माफी मांगना चाहिए क्योंकि उन्होंने अपने बयान में ये झूठी बात कही थी। बात करते हैं हम अपनी अगली खबर की तरफ। अगली सबसे बड़ी खबर आ रही देश में महँगाई को लेकर। जी हां दोस्तों, मोदी सरकार ने मास्क और सैनिटाइजर को आवश्यक वस्तु अधिनियम से बाहर किया, अब फिर से बढ़ेंगी कीमतें। जी हां दोस्तों, पिछले दिनों कोरोना वायरस के लगातार बढ़ते मामलों के बीच मोदी सरकार ने मास्क और सैनिटाइजर को आवश्यक वस्तु अधिनियम एक्ट में शामिल किया था। जब सरकार ने इसे फिर से बदलते हुए मास्क और सैनिटाइजर को आवश्यक वस्तु अधिनियम की लिस्ट से हटा दिया। इसे आवश्यक वस्तु अधिनियम से शामिल करते हुए केंद्रीय खाद्य और उपभोक्ता मंत्री रामविलास पासवान ने कहा कि इसमें उपलब्धता बढ़ेगी और कालाबाजारी रुकेगी। इसी बीच सरकार के नए फैसले से फिर से मनमानी कीमतें वसूलने की इजाजत भी दे दी गई है। यानी सरकार कोई भी चीज निश्चित नहीं कर पा रही है। पहले कहती है कि वो इन्हें आवश्यक अधिनियम के अंदर रखेगी ताकि लोगों से ज्यादा जबरन पैसे ना वसूले जाए, क्योंकि कोरोना वायरस का भय दिखाकर लोगों से मास्क और सैनिटाइजर के मनमानी पैसे लोग वसूल रहे हैं दुकानदार। लेकिन उसके बाद सरकार फिर से इन्हें जो है फिर से छूट दे दी, खुली छूट। यानी कि जो केंद्रीय मंत्री हैं रामविलास पासवान ने कहा है कि इसे जो है अब वापस से दुकानदार यानी तय कर पाएंगे कि कितनी कीमतें उनको लेनी है और कालाबाजारी फिर से बढ़ेगी। तो दोस्तों, आपकी क्या राय है इस बारे में वीडियो के कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा कि क्या मोदी सरकार इस बार पूरी तरह से अस्थिर होते हुए दिखाई दे रही है कि स्थिर है, क्योंकि कोई भी चीज पहले महंगाई बढ़ रही है, फिर घट रही है, फिर बढ़ रही है, फिर घट रही है। पेट्रोल और डीजल की बात करें तो उन्नीस दिन लगातार पेट्रोल और डीजल के दाम बढ़ा के अपने आप में वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया गया भारत में। जी हां दोस्तों, जबकि कच्चे तेल की कीमत जो है अंतर्राष्ट्रीय बाजार में चालीस फीसदी गिर गई, उसके बावजूद भारत में पेट्रोल और डीजल के दाम बढ़ते ही गए। तो इन तमाम चीजों से जो है सरकार जो है घेरे में आ चुकी है। सोशल मीडिया पे तो काफी लोग जो है मैसेज के माध्यम से अपना दुख और जो है अपना आक्रोश प्रकट कर रहे हैं सरकार के खिलाफ कि सरकार इस पर कोई विशेष ध्यान नहीं दे रही है कि जहां लॉकडाउन के चलते उनके रोजगार चली जाए, उसके बावजूद जो है महंगाई उनकी जेब में से जी हां दोस्तों पैसे निकाल के ले जा रही है। बात करते हैं अपनी अगली खबर की तरफ। अगली सबसे बड़ी खबर आ रही है रेल मंत्रालय के द्वारा। जी हां दोस्तों, रेल मंत्रालय के द्वारा एक बहुत ही बड़ी घोषणा हुई जिसमें कहा गया कि जो स्पेशल ट्रेनें चलाई जा रही हैं देश भर में प्रवासी मजदूरों को उनके घर सुरक्षित पहुंचाने के लिए, उनमें संख्या बढ़ाई जाए। जी हां दोस्तों, लगभग सौ ट्रेनों की संख्या और बढ़ाई जाएगी ताकि ज्यादा भीड़ ना हो। सोशल डिस्टेंसिंग के साथ ही लोगों को टिकट वितरण किया जा रहा है और मुफ्त दिया जा रहा है। जी हां दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट के अनुसार जो भी प्रवासी मजदूर गरीब तबके के लोग, उन तमाम लोगों को टिकट फ्री दिया जा रहा है। तो यानी कि अगर आपको भी टिकट फ्री चाहिए तो आप वीडियो के कमेंट बॉक्स में जाइए और अपना नाम और अपने राज्य का नाम जरूर बताइए। जी हाँ दोस्तों, हम करेंगे आपकी पूरी मदद। जी हाँ दोस्तों, कैसे आपको रजिस्ट्रेशन करना है आपके राज्य में या फिर आपके शहर में कौन सी स्पेशल ट्रेन चल रही है, कितने बजे चलेगी, जी हाँ दोस्तों, हफ्ते में कितने दिन जाती है, हम तमाम चीज़ों को आपको बताएंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो आप हमारे साथ जुड़ जाइए। जी हाँ दोस्तों, कमेंट बॉक्स में जाइए और आपको जो पूछना है रेलवे से संबंधित जानकारी हम आपको वहाँ पे उपलब्ध करा देंगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ आज का ये वीडियो आपको काफी पसंद आया हो। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए ताकि हम आपके लिए लेकर आते रहें देश दुनिया की तमाम खबरें सबसे पहले आपके लिए स्मार्ट नौकरी चैनल पर। धन्यवाद दोस्तों।